बात करते हैं टाइप ऑफ Depression के, Depression के कितने टाइप होते हैं, किस तरीके से Depression को क्लासिफाई किया। बात करते हैं type of depression, types of depression, types of depression. जो Depression होता है वो बेसिकली दो तरीके का होता है Depression. फर्स्ट होता है जिसको बोलते हैं एक्सोजीनस Depression और सेकंड होता है exogenous depression, exogenous depression and endogenous depression. जो Depression होता है दो तरीके का होता है, एक होता है एक्सोजीनस Depression, एक होता है एंडोजीनस Depression. अब इसको क्लासिफाई करते हैं, एक्सोजीनस क्या Depression होता है, एक्सोजीनस जो Depression होता है वो क्या होता है और एंडोजीनस होता है वो क्या होता है। एंडोजीनस Depression ये क्या होता है, ये क्या होता है। एक्सो का मतलब क्या होता है, एक्सो का मतलब होता है एक्सटर्नल, बाहर की तरीके से, मतलब कि इंटरनल तो हमारे अंदर होगी, एक्सटर्नल मतलब कि बाहर। एक्सो का मतलब वो एक्सटर्नल, तो इसको दूसरे नाम से जानते हैं एक्सटर्नल Depression, एक्सटर्नल Depression भी बोल सकते हैं एक्सोजीनस Depression को। और एंडो का मतलब होता है इनर, तो इसको बोल सकते हैं इंटरनल Depression, जिसको दूसरा नाम से बोलते हैं इंटरनल Depression, इंटरनल Depression. अब इसको बताइए कि दो हिस्सों में इसको डिवाइड कर दिया कि एक्सोजीनस Depression क्या होता है और एंडोजीनस Depression क्या होता है। जो एक्सोजीनस Depression होता है या एक्सटर्नल Depression होता है और इंटरनल Depression होता है, इसमें क्या डिफरेंस है। Cause of the cause of external depression, के एक्सटर्नल Depression किस कारण होगा, क्या कॉज है एक्सटर्नल Depression होने के। एक्सटर्नल Depression का जो पहला कॉज है वो है डिवोर्स। अगर कोई हस्बैंड और वाइफ रह रही है और उसके बीच में कोई डिवोर्स हो जाए तो उस कारण उसको Depression हो सकता है, तो डिवोर्स है। सेकंड होता है ब्रेकअप, अगर किसी का ब्रेकअप हो जाए उसके कारण Depression हो सकता है। एक होता है डेथ ऑफ क्लोज वंस, अगर किसी क्लोज, उस क्लोज फ्रेंड या क्लोज फैमिली मेंबर उसकी डेथ हो जाए, इस कारण Depression हो सकता है। और इंटरनल में क्या आता है, इंटरनल का जो कॉज होता है उसमें क्या होता है, cause of internal depression. Internal depression के क्या कॉज होते हैं, इंटरनल Depression के कॉज होता है कि हमारी बॉडी के अंदर किस तरह के चेंजेस आ रहे हैं। तो हमारी बॉडी के अंदर न्यूरोट्रांसमीटर चेंज होएंगे, तो डिक्रीज द न्यूरोट्रांसमीटर। अगर हमारी बॉडी के अंदर न्यूरोट्रांसमीटर का लेवल डिक्रीज हो जाए, इस कारण ट्रांसमीटर का लेवल डिक्रीज हो जाए, इस कारण पेशेंट को क्या नाम इंटरनल Depression हो सकता है। अगर एक अच्छा डिफरेंस है कि अगर किसी को हाइपोथायरॉयडिज्म हो गया, हाइपोथायरॉयडिज्म हो गया, इस कारण Depression हो सकता है। अगर कोर्टिसोल का, कोर्टिसोल का लेवल डिक्रीज हो जाए हमारी बॉडी के अंदर, इस कारण क्या नाम इंटरनल Depression हो सकता है। तो इंटरनल और एक्सटर्नल Depression में क्या डिफरेंस है? इंटरनल Depression इसलिए होगा अगर हमारी बॉडी के अंदर कोई भी चेंजेस आया तो उसको बोलते हैं इंटरनल Depression, कि इंटरनल Depression हो गया, हमारी बॉडी के अंदर कोई चेंज आया। और एक्सटर्नल Depression में क्या हुआ कि लाइक मैं इन्वायरमेंट में हूँ और मुझसे अलग कोई भी इन्वायरमेंट के अंदर कोई भी चेंज हुआ, उस चेंज के कारण मुझे Depression हुआ। अगर लाइक मेरे अंदर कुछ चेंज नहीं आया बट मेरे इन्वायरमेंट जहां पर मैं हूँ इस वर्ल्ड में जहां पर भी हूँ, अगर उस वर्ल्ड में कोई चेंज आया और उसलिए मुझे Depression हो गया, उसको बोलते हैं एक्सटर्नल Depression, के बाहर की चीजों से मेरे अंदर Depression आ रहा है। और इंटरनल में के मेरे अंदर के न्यूरोट्रांसमीटर हार्मोन्स लेवल डिक्रीज हो रहे हैं, उसलिए मुझको Depression हो रहा है, उसको बोलते हैं इंटरनल Depression. तो इसके बाद बात करते हैं sign and symptom of the external Depression. Sign and symptom of external Depression. External Depression के क्या साइन एंड सिम्टम दिखाई देंगे और इंटरनल के क्या साइन एंड सिम्टम दिखाई देंगे। Sign and symptoms of internal Depression. जो Depression अगर किसी पेशेंट को डिवोर्स हुआ या ब्रेकअप हुआ या उसको एक्सटर्नल Depression हुआ, तो जो पेशेंट है उसको क्या होगा, उसको इवनिंग में साइन एंड सिम्टम दिखाई देगा। जो उसको साइन एंड सिम्टम दिखाई देगा वो इवनिंग में दिखाई देंगे, इवनिंग में साइन एंड सिम्टम उसको शो हो गए। और जब किसी को इंटरनल हुआ तो उसको मॉर्निंग में होएगा कि जो उसको सिम्टम्स दिखाई देंगे, जो उसको सिम्टम्स आएंगे Depression के वो मॉर्निंग में आएंगे और इसको इवनिंग में आएंगे। तो इसको बोल सकते हैं, अगर किसी को हुआ तो इसको बोल सकते हैं late night, late night insomnia, insomnia, उसको लेट नाइट इंसोम्निया होगा कि मतलब कि दो बजे के बाद उसको सिम्टम्स, दो बजे तक उसको सिम्टम्स आएंगे। और इसमें क्या हुआ, अर्ली मॉर्निंग इंसोम्निया, कि वो तीन बजे, तीन पी एम पर, तीन ए एम हो या चार ए एम के साइन एंड सिम्टम्स में क्या हो गया, अगर किसी पेशेंट को एक्सटर्नल Depression हुआ तो उसमें उसको जो सिम्टम्स आएंगे, वो जो सिम्टम्स शो करेगा वो उसको इवनिंग में आएंगे, शाम के टाइम आएंगे, और इंटरनल में उसको मॉर्निंग में आएंगे। अगर किसी पेशेंट को एक्सटर्नल Depression हुआ तो लेट नाइट इंसोम्निया, कि अगर किसी का डिवोर्स हो जाए या किसी का कोई क्लोज वंस मर जाए या किसी का ब्रेकअप हो जाए तो वो बेसिकली रात को ज़्यादा बहुत लेट सोता है, कि वो उसको लेट नींद आएगी, उसको नींद आने की कोशिश करेगा बट उसको नींद नहीं आएगी, क्यों? क्योंकि उसको लेट नाइट इंसोम्निया हुआ है, उसको एक्सटर्नल Depression हुआ है, उसका ब्रेकअप होने की वजह से वो सो नहीं पा रहा। तो इसीलिए जो उसको सिम्टम्स दिखाई देगा वो इवनिंग में दिखाई देगा, उसको लेट नाइट इंसोम्निया होएगा। और अगर किसी को इंटरनल उसको मॉर्निंग में आएगा, उसको अर्ली मॉर्निंग के वो जल्दी उठ जाएगा, कि उसको मॉर्निंग के टाइम उसको नौ बजे उठना था। बेसिकली अगर कोई पेशेंट है वो नौ बजे उठता था, फिर उसके बाद अगर उसको इंटरनल Depression हुआ तो वो तीन बजे उठ रहा है, चार बजे उठ रहा है, इस तरीके के उसको अर्ली मॉर्निंग इंसोम्निया हो जाएगा कि वो जल्दी उठने को जल्दी उठ जाएगा वो अपने टाइम से। उसको बोलते हैं sign and symptom internal depression and external depression के साइन एंड सिम्टम्स क्या है। अब इसके बारे में बात करते हैं कि अगर किसी पेशेंट को जो सिम्टम्स आए उसको रिलीफ कराना है, रिलीफ द सिम्टम, अगर सिम्टम्स को रिलीफ कराना है, relief the symptoms, relief the symptoms, अगर साइन एंड सिम्टम्स को रिलीफ कराने हैं तो उसमें क्या करना पड़ेगा पेशेंट को, रिलीफ द सिम्टम्स। अगर पेशेंट को एक्सटर्नल और इंटरनल Depression हुआ, फिर उसको सिम्टम्स रिलीफ कराना है, उसको अपने जो सिम्टम है उसको उनसे बचना है, सिम्टम्स को रिलीफ देना है, तो उसको क्या करेगा? अगर किसी पेशेंट का ब्रेकअप हुआ, अगर एग्जांपल लेते हैं किसी का पेशेंट ब्रेकअप हुआ, ब्रेकअप होने के बाद उसको लेट नाइट इंसोम्निया हुआ, लेट नाइट इंसोम्निया होने के बाद वो क्या करेगा, जो उसके दोस्त है वो वहां जाएगा, दोस्तों के साथ अपने दुख बांटेगा, उससे बातचीत करेगा, शेयर करेगा, उनके साथ रहेगा, तो मतलब कि जो उसकी सिम्टम्स है वो डिक्रीज होने लगेगा थोड़े थोड़े। तो मतलब कि जो उसके जो रिलीफ हो रहे हैं सिम्टम्स वो कहाँ पर होएगा, उसके फ्रेंड के साथ, उसके फैमिली मेंबर के साथ। तो जो उसके सिम्टम्स रिलीफ होएगे वो ग्रुप में जाके होएगे, उसको ग्रुप में जाकर रिलीफ हो जाएगा सिम्टम्स। अगर वो अकेला रहेगा तो सिम्टम्स को बार बार आएंगे, इसीलिए वो ग्रुप में जाकर उसके जो सिम्टम्स है वो रिलीफ हो जाएंगे। और अगर किसी को इंटरनल Depression हुआ तो उसमें क्या करेगा, वो अलोन रहकर, उसको अकेला रहकर उसको सिम्टम्स रिलीफ होएगा, अकेला रहकर उसको सिम्टम्स रिलीफ होएगा। अगर किसी को ब्रेकअप ब्रेकअप हुआ उसके बाद उसको जो ग्रुप में गया तो जब उसके सिम्टम्स रिलीफ हो गए। अगर किसी को इंटरनल Depression हुआ तो उसके जो सिम्टम्स है वो अलोन रहेगा, अकेला रहेगा, वो सिम्टम डिक्रीज कर पाएगा। तो ये होता है relief the symptoms of the, किस तरीके से उसके सिम्टम्स रिलीफ होएगा। अब बात करते हैं ट्रीटमेंट, मैनेजमेंट में क्या देगा उसके। अगर किसी को इंटरनल या एक्सटर्नल Depression हुआ तो उसके मैनेजमेंट में क्या देंगे। तो जो मैनेजमेंट में होता है, अगर किसी पेशेंट को एक्सटर्नल Depression हुआ, बाहर के इन्वायरमेंट से कोई भी Depression हुआ, तो उसको क्या करेगा, उसे सपोर्ट करेगा। अगर किसी मेरे दोस्त को, मेरे दोस्त का ब्रेकअप हुआ और उसके बाद उसको Depression अलग, तो मैं क्या करूंगा, मैं उसको कोई ईसीटी प्रोवाइड नहीं करूंगा, कोई Medical ट्रीटमेंट नहीं, मैं उसे क्या करूंगा, सपोर्ट करूंगा, उसे बताऊंगा, उससे अपनी बात शेयर करूंगा, उसकी सुनूंगा, इस तरीके से उसको सपोर्टिव थेरेपी देंगे, उसको सपोर्टिव थेरेपी देंगे, सपोर्टिव थेरेपी।
उसको सिर्फ हम क्या कर सकते हैं, उसको सपोर्ट ही दे सकते हैं कि यार तू ऐसा ना कर, ऐसा कर, इस तरीके से तू रिलीफ हो जाएगा वो इस तरीके से। अगर किसी को इंटरनल हुआ तो जैसे उसके न्यूरोट्रांसमीटर डिक्रीज हो गया तो उसको क्या देते हैं, जो ड्रग ऑफ चॉइस देते हैं बेस्ट होते हैं ईसीटी, उसको ईसीटी देते हैं उसके मैनेजमेंट को ट्रीट करने के लिए, उसके सिम्टम्स को ट्रीट करने के लिए ईसीटी देते हैं। तो ये होता है इंटरनल और एक्सटर्नल Depression, जिसको बोलते हैं एक्सोजीनस Depression और एंडोजीनस Depression. इसके बाद जो Depression आता है वो सेकंड Depression होता है, सेकंड होता है atypical depression. Atypical depression, atypical depression जो सेकंड Depression होता है, एक तो हो गया एक्सोजीनस Depression और एंडोजीनस, जो सेकंड है वो है एटिपिकल Depression. एटिपिकल Depression में क्या होता है, उसको क्या करेगा वो हाइपोसेक्सुअलिटी, हाइपोसेक्सुअलिटी या loss of hunger, loss of hunger या लॉस ऑफ स्लीप, कि जो दिक्कत हो रही है वो हाइपोसेक्सुअलिटी हो रही है या लॉस ऑफ स्लीप, वो कम सो रहा है, लॉस ऑफ हंगर, उसको भूख कम लग रही है, इस कारण उसको Depression आ रहा है। अगर इस वजह से उसको Depression आ रहा है उसको बोलते हैं एटिपिकल Depression, के बंदे को एटिपिकल Depression है। अगर इन कंडीशन की वजह से उसको Depression आ रहा है तो उसको बोलते हैं एटिपिकल Depression. जो फोर्थ थर्ड Depression होता है उसको बोलते हैं melancholic depression. Melancholic depression, melancholic depression क्या होता है, ये एक थर्ड टाइप का Depression होता है। मेलानकोलिक Depression क्या होता है, ये बेसिकली ओल्ड एज में होता है, ये ओल्ड एज में होता है, ओल्ड एज पर्सन को देखने को मिलता है। अगर किसी को बुढ़ापा आ रहा है तो उसमें ज़्यादा देखने को मिलता है। अगर किसी को, किसी की ओल्ड एज पर, ओल्ड एज है, अगर कोई पर्सन ओल्ड है तो ज़्यादातर उसमें अगर Depression देखने को मिला तो वो मेलानकोलिक देखने को मिलता है। इसमें जो मैक्सिमम होता है, जो मैक्सिमम रिस्क होता है, maximum, maximum risk of suicide, इसमें पेशेंट सुसाइड भी कर सकता है, उसके अंदर सुसाइडल थॉट आते हैं, maximum risk of suicidal thought. तो जो अगर किसी पेशेंट को किसी की पचपन या पचास साल के बाद Depression आया तो उसको बोलते हैं कि इसको मेलानकोलिक Depression है, तो उसको मेलानकोलिक Depression से डिनोट करता है। तो इसके बाद आता है फोर्थ Depression होता है। जो फोर्थ Depression होता है वो होता है सीजनल Depression. सीजनल Depression के सीजनल Depression क्या होता है, सीजनल का मतलब है सीजन्स के अकॉर्डिंग, सीजनल का सीजनल अकॉर्डिंग। अगर मान लीजिए हमने एक एग्जांपल के तौर पे लेते हैं, ये समर हुआ, ये रेन हुआ, ये विंटर हुआ, फिर ये समर हुआ और ये रेन हुआ और ये विंटर हुआ। अगर किसी को सीजनल Depression है, अगर किसी को सीजनल Depression, तो उसको एक सीजन्स के अकॉर्डिंग सिम्टम्स आएंगे कि अगर पेशेंट है नॉर्मली है, ये समर में उसको कोई सिम्टम्स नहीं दिखाई दे रहे, उसको फिर रेन में आया तो उसको Depression के सिम्टम दिखाई देने लगे। अगर जिस तरीके से ये चार मंथ का हो गया, ये चार मंथ को उसको कोई सिम्टम्स नहीं दिखाई दिया, कोई भी तरीके का उसको Depression के सिम्टम्स नहीं दिखाई इन चार मंथ के अंदर। फिर रेन का मौसम आया तो उसमें उसको सिम्टम दिखाई देने लगे, फिर उसको कंटिन्यू चार मंथ तक उसको सिम्टम्स आने लगे।
फिर जब चार मंथ कंप्लीट हो गए, फिर विंटर सीजन आ गया, उसमें जो उसके सिम्टम है फिर डाउन हो गया, मतलब कि फिर सिम्टम्स नहीं आ रहे उसको। फिर समर आया, फिर उसमें सिम्टम्स नहीं आ रहे। फिर अगली बार जब रेन आया फिर उसके सिम्टम्स इंक्रीज हो गए। तो इस और फिर अगली बार जब विंटर आया तो फिर उसके जो सिम्टम्स है वो डिक्रीज हो गए। तो इससे पता ही लगता है कि एक सीजन के अकॉर्डिंग उसको सिम्टम्स आएंगे, कि उसको अगर रेन में सिम्टम्स आने होंगे तो सिर्फ रेन में ही सिम्टम्स आएंगे, विंटर में आना होगा तो सिर्फ विंटर, कि सीजन के अकॉर्डिंग उसको सिम्टम आते हैं। अगर कोई इस तरीके के सिम्टम्स आते हैं, अगर के पर्टिकुलर एक सीजन में के उसको गर्मी के मौसम में Depression होएगा और सर्दी और रेन के मौसम में Depression नहीं होएगा, तो उसको क्या लगेगा कि भाई इसको एक सीजनल Depression है, उसको डिनोट कर देगा कि सीजन वाला Depression है इसको। तो उसमें जो ड्रग ऑफ चॉइस जो ट्रीटमेंट करते हैं, अगर किसी पेशेंट को इस तरीके के सिम्टम दिखाई दे, सीजनल Depression हुआ, तो उसमें क्या देता है, उसको फोटोथेरेपी दे सकते हैं, फोटोथेरेपी जिसको बोलते हैं लाइट थेरेपी। तो उसके जो ट्रीटमेंट में है वो फोटोथेरेपी और लाइट थेरेपी देते हैं। तो ये होता है ऑल अबाउट Depression के टाइप, टाइप ऑफ Depression. जो टाइप ऑफ Depression में होता है वो तीन चार तरीके के Depression होता है। एक होता है एक्सोजीनस और एंडोजीनस, एक होता है एटिपिकल Depression, एक होता है मेलानकोलिक Depression, एक होता है सीजनल Depression. तो मैंने आपको बताया कि एक्सोजीनस Depression क्या होता है, एंडोजीनस क्या होता है, एटिपिकल, ये सबको मैंने आपको बता दिया। अगर आपको कुछ भी डाउट हो तो बताना कमेंट सेक्शन में, कमेंट सेक्शन में। तो थैंक यू।